इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा आप कहतें मैं एक फोन काल की दूरी पर हूँ मैं पूछना चाहता हूँ किया इस सरकार के पास काल करने के लिए दो रुपए भी नहीं है अरे दो रुपए नहीं है तो हम लोगों से ले लो लेकिन काल करलो खिसानों को चलियावला बाग कांड में शहादत देने वालों के पंसजों को आप खालिस्तानी कह रहे है जो टीजल दे रहा उस पे मुकदमा जो खाने का इंतजाम कर रहा उस पे मुकदमा एन आई ये लगा दो, सी बी आई लगा दो, पुलिस लगा दो, जाच लगा दो इनकी समस्था ये नहीं कि किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया इनकी समस्था ये है कि किसानों को ये बिल समझ में आ गया है और अब ये तीनों काला कानून वापस चाहते हैं आप बड़े अकलमंद समझते हैं अपने आपको अरे किसान को इतना मूर्ख मत समझ ये भाजपा के लोगों वो बिगडायल बहल की नाक में नकेल डालते हैं आपकी सरकार के नाक में भी नकेल डाल देंगे चिंता मत की उन चार पूजी पती लोगों की सरकार है जिन के लिए कानून बनाते हैं और जिन से चंदा लेकर ये लोग चुनाव लड़ने का काम करते हैं जो लाल किले पे लोग आये थे वो भारती जनता पाटी के लोग थे जिन्होंने लाल किले पे हमला किया जिन्होंने लाल किले पर तिरंगे का अपमान किया और वो दीव सिद्धु जो भाजपा का नेता है उसकी फोटो कर्मंत्री के साथ है देश के क्रिह मंत्री के साथ है भारती जनता पार्टी को इसका जवाद देना चाहिए कि भाजपा के नेताओं ने लाल किले का अपमान क्यूं किया तिरंगे का अपमान क्यूं किया मैं दुसेंद कुमार की चंद पंक्तियों से अपनी बात सुरू करना चाहता हूँ कि हो गई है पीर परबत सी पिघलनी चाहिए हो गई है पीर परबत सी पिघलनी चाहिए इस हिमाले से कोई गंगा निकलनी चाहिए और सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं मेरी कोसिस है कि ये सूरत बदलनी चाहिए आज मुल्क में जो हालात है किसान के मानिवर आज क्या हालत कर दी गई है इस देश में पिछले 76 दिनों से किसान आंदोलन पर है उनके उपर लाटियां चलाई गई आसू गैस के गोले छोड़े गए बुड़े किसानों की आँखे फोड़ दी गई कलकती ठंड में पानी की बाउचारे की गई उनको आतंक वादी कहा गया उनको गदार कहा गया उनको खालिस्तानी कहा गया मानिवर उनको अपमानित किया गया यहां तक की भारती जनुताफ पाटी के एक विधायक ने कहा यह किसान नहीं आतंकवादी हैं इनको सूट कर देना चाहिए और अगर दिल्ली पुलिस नहीं कर पाती तो मैं इनको जूतों से मारूँगा जूतों से मारूँगा ये भाज़पा के लोग कह रहे हैं मानिवर इस देश के अन्न दाता जो आपको अनाज पैदा करके आपका पेट भरते है आप उनको जूतों से मारने की बात करते है 11 दोर की आप वारता कर चुके सारी की सारी वारता फेल आप कहते हैं मैं एक फोन काल की दूरी पर हूँ मैं पूछना चाहता हूँ क्या इस सरकार के पास काल करने के लिए दो रुपए भी नहीं है अरे दो रुपए नहीं है तो हम लोगों से ले लो लेकिन काल कर लो किसानों को काल कर लो किसानों को उनकी पीडा चरम पर पहुंच चुकी है मानिवर 165 किसानों ने अब तक अपनी शहादत दी है आप जाये गाजीपुर बॉडर पे वहाँ पे 97 साल के इलम सिंग आपको मिलेंगे उनके दो बेटे फौज में हैं रो रो के कहते हैं मुझे इस उम्र में उग्रवादी कहा जा रहा है नक्सल वादी कहा जा रहा है उनकी पीडा मानिवर आप जाएे टीकरी बॉडर पे आप जाएए सिंगू बॉडर पे पीडा के साथ वो लोग कहते हैं सहीद आजं भगस सिंग के बंसजों को शहीद लाला लाजपत्राय के बंसजों को जलियावाला बाग कांड में शहादत देने वालों के बंसजों को आप खालिस्तानी कह रहे है आतंकवादी कह रहे है उनको अपमानित करने का काम कर रहे है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या दुस्मनी है आपकी इन नदाताओं से चलिए सब कुछ कर लिया आपने अब तो कम से कम उनके उपर दया कीजिए और ये तीनों काला कानून वापस लेना ही पड़ेगा आपको लेना चाहिए अब आपने जुल्म की इंतहा कर दी है आप चले जाएए गाजी पूर बॉर्डर पे मानिवर कटीले तार बड़े बड़े कीले गार दी गई है बारा बारा इंच की कीले सड़कों पे गार दी गई है देखकर ऐसा लगता है कि दुस्मन देश की सेना आने वाली है ऐसी परिस्थितियां दो परिस्थितियों में जन्म लेती है मानिवर जब देश का सासक अपनी जनता से डरने लगता है तो ऐसी सीमाएं बेडियां बनवाता है या देश की जनता को सत्रू समझने लगता है तब ऐसी बेड़िया लगवादी तैं ये हो रहा है माने में आज इनके जुर्म के कारएं हिंदुस्तान के महान किसान नेता बाबा महें सिंग टिकायत के बेटे राकेस टिकायत को रोना पड़ा और ये कहना पड़ा कि भाजपा के लोग घेर कर हमें लाटियों से पीटना च करते हैं आप आजादी की बात यहां पर करते हैं आपने इस देश की हालत ये बना रखी है कि राजदीव सरदेशाई जैसे वरिस्ट पत्रकार के उपर आपने मुकदमे दर्ज करके पत्रकारिता को भी दबाने और उसको कुचलने का ताम किया हर तरफ जुम हर तरफ एफ हर तरफ मुकदमे जो पानी पहुचा रहा उस पे मुकदमा जो डीजल दे रहा उस पे मुकदमा जो खाने का इंतजाम कर रहा उस पे मुकदमा एन आई ये लगा दो सी बी आई लगा दो पुलिस लगा दो जाच लगा दो अरे वो आपके देश के नागरिक हैं आप कहते है किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया हम बड़े समझदार हैं आईए हम आपको किसानी बिल समझ आएंगे मानिवर इनकी समस्या ये नहीं कि किसानों को ये बिल समझ में नहीं आया इनकी समस्या ये है कि किसानों को ये बिल समझ में आ गया है और अब ये तीनों काला कानून वापस चाहते हैं किसान आप बड़े अकलमंद समझते हैं अपने आपको अरे किसान को इतना मूर्ख मत समझ ये भाजपा के लोगो वो बिगडायल बहल की नाक में नकेल डालते हैं सरकार के नाक में भी नकेल डाल देंगे चिंता मत की जिए मैं आज सुन रहा था मानने वाज़े मुझे बड़ा आश्चर हुआ सारी की सारी भारती जनता पार्टी की सांसत जितने भी नेता बोल रहे थे कांगरेस पार्टी ने 1929 के घोषना पत्र में इसको लिखा था ये बिल तो कांगरेस पास करना चाहती थी जी एस्टी की बात करो ये बिल तो कांगरेस करना चाहती थी हम इसलिए इसको कर रहे है लेकिन वो सांसत ये बताना भूल गए कि जब ये बिल कांग्रेस लेकर आई थी तो उस समय स्वरगी अरून जेटली जी ने और स्वरगी सुस्मा स्वराद जी ने उस समय बिल का विरोध किया था और कांग्रेस ने अगर 19 के घोशना पत्र में इस बिल को सामिल किया था तो उनको तो पच्पन पे पहुँचा दिया आपने तो लागू कर दिया आपको पांच पे पहुचा देगे इस देश की जनता पांच पे पहुचा देगे इसलिए अगर आप कांग्रेस के सपनों को पूरा करने के लिए आए हैं तो जनता को भ्रमित मत कीजिए अपनी पार्टी का नाम बदल कर भारती जनता पार्टी से कांग्रेस पार्टी कर लीजिए कांग्रेस A हो जाए, कांग्रेस B हो जाए जनता प्रचार करें आप लोग समझें, आप क्या कहना चाहते हैं जनता तै कर लेगी मानिवर इस बिल में क्या-क्या लिखा है वो बातें आपको बता के और थोड़ी बातें कहके अपनी बात खतम करूँगा असीमित भंडारन की छूट दी गई है इन बिलों में और वो क्यों दी गई है दो साल से अडानी का 100 एकर जमीन का लैंड यूच चेंज करने की अप्लिकेशन हर्याना सरकार के पास पेंडिंग थी लेकिन 7 माई को जब पूरे देश में लॉकडाउन लगा था उस समय उस लेंड यूज को चेंज करके सव एकल जमीन पर अडानी को भंडारन कोल्ड स्टोरेज बनाने की छूट दी गई और पाँच जून को आडिनेंस के जरिये असीमित भंडारन और कोल्ड स्टोरेज बनाने की छूट दी गई तो एबिल किसाने के किसानों के लिए नहीं लगा गया है अपने चार पूंजी पती मित्रों के लिए ये सरकार ये काला कानून लेकर आई है उन्हीं को फाइदा पहुँचाने के लिए काला कानून लेकर आया गया है उन्हीं के लाप पहुचाने के लिए एक आला कानून ये सरकार 130 करोण हिंदुस्तानियों की सरकार ने ये मानिवर ये सरकार उन चार पूजी पती लोगों की सरकार है जिन के लिए कानून बनाते हैं और जिन से चंदा लेकर ये लोग चुनाव लड़ने का काम करते हैं ये उनके लिए बनाईगी ये मानिवर मानिवर इस सरकार में कहा गया दिल्ली के मुख्यमंत्री के बारे में कि एक किसानों का साथ दे रहे हैं किसानों का साथ दे रहे हैं मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता है उस्तादन के अंदर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल आम आदमी पार्टी किसानों का साथ दे रही थी देती रहेगी और आपने हमसे नव स्टेडियम मांगा जेल बनाने के लिए केजरिवाल जी ने इंकार किया हम वहाँ पानी का इंतजाम कर रहे हैं आप पानी का इंतजाम रोक रहे हैं हम वहाँ साउचाले का इंतजाम कर रहे हैं, आप वहाँ साउचाले का इंतजाम रोक रहे हैं, आप वहाँ पर लोगों को पानी, खाना, साउचाले, इस तक पर प्रतिबंद लगाना चाहते हैं, इंटरनेट, वो दुस्मन देश के नागरी के क्या, उनके साथ इस तरह का बे लेके निकला और साथ रूट पर कहीं किसान ने कोई उपद्रों नहीं किया कोई हिंसा नहीं की जो लाल किले पे लोग आये थे वो भारती जनता पाटी के लोग थे जिन्होंने लाल किले पर तिरंगे का अपमान किया और वो दीव सिद्धु जो भाजपा का नेता है उसकी फ कुद किया तिरंगे का आपमान क्यों किया मैं एक कहना चाहता हूं मानिवर आज वो दीव सिद्धो संजैजी करना की ला सर सब को समय मिला मुझे भी थौदा समय सब को समय दिया मुझे भी समय रिए त defenders सर, मानवर, दीव सिद्धू, भाजपा का नेता वो फरार है, जिसने लाल किले पे हमला किया, जिसने तिरंगे का अपमान किया, अपनी घिनोनी राजनीती के चक्कर में, ये लोग कहां तक जा सकते हैं, इसका सच है, ये जो सामने आया है, आप MSP देने की बात कहते हैं, आप कहते हैं, हम इस देश के किसान को MSP देंगे, बड़ी अजीब बात है मानवर, इस देश के किसान को MSP देने के नाम पर क्या कर रहे हैं ये, मैं उत्तर प्रदेश की खबर बता रहा हूं, दस धान के क्राय केंद्रों पर दस अधिकारियों के खिलाफ F.I.R. हुई, क्योंकि उत्तर प्रदेश की खबर, बरेली के अंदर उत्तर प्रदेश में तीन करोन की धान खरीद हो गई काज्यों पे, किसान का पता तक नहीं है, तो डेरेक ओबरायन साथ जो यूपी में खरीद हुई है, वो भूतों की खरीद हुई है, किसान का पता नहीं नाम दर्ज करके ख चार साल में गन्ना किसानों पे मात्र दस रुपए इन्होंने बढ़ाया है उत्तर प्रदेश के अंदर मात्र दस रुपए मानिवर तो इसलिए ना आप MSP देना चाहते हो ना किसान को उसके फसल का दाम देना चाहते हो असीमित भंडारन की छूट दे कर आपने पूजी पती मित्रों को ये सुविधा दे दी कि सस्ते में किसान से अनाज खरीदेंगे सस्ते में किसान से फल खरीदेंगे सस्ते में किसान से सबजियां खरीदेंगे उसका बड़े बड़े स्टोरेज में भंडारन करेंगे जमा खोरी करेंगे और जब बजार में फल सबजियों की कमी ह जाएगी अनाज की कमी हो जाएगी तो महंगे गामों में जंता को बेचेंगे यानि आपने महंगाई को जमाखोरी को काला बाजारी को इस बिल के माध्यम से लीगलाइस करने का वैधता परदान करने का काम किया है इस देश में महंगाई बढ़ाने का काम किया है उसका रास्त झाल झाल